हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने एजुकेशनल प्लेटफॉर्म start withproud में। आज है 1 अगस्त 2020। आज के बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs को देखेंगे, साथ ही उनका बेसिक सब्जेक्ट के साथ किस प्रकार से जुड़ाव है उन टॉपिकों को भी डिस्कस करेंगे। और हाँ, एक महत्वपूर्ण सूचना कि यह जो वीडियो है ये यूपीएससी स्टेट पीसीएस के एनालिटिक क्वेश्चन के हिसाब से तैयार किया जाता है और साथ ही साथ एसएससी, बैंकिंग, रेलवे और तमाम प्रकार के एग्ज़ाम के लिए इसमें फैक्चुअल न्यूज़ भी होती है। तो आप एक बार वीडियो को पूरा देखा करिए और बाद में कंपेयर कीजिए कि जो आप वीडियो और देख रहे हैं तो उनमें और इसमें क्या अंतर है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा सकते हैं और लाइक कर सकते हैं ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और आप अगर सपोर्ट करोगे तो हम इसी तरीके से और नई सीरीज भी लेकर आएंगे। और आप इसमें देखोगे कि आपको हिंदी में ही स्लाइड मिलेगी और हिंदी में ही आपको समझाया जाएगा। तो ये काफ़ी बेनिफिशियल हो जाता है क्योंकि और चैनलों में आपने खुद से फील किया होगा कि इंग्लिश की स्लाइड दे देते हैं और हिंदी में समझाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हिंदी मीडियम वालों को फेस करनी पड़ती है। तो आइए हम आज की current affairs के टॉपिक को देख लेते हैं। आज हम current affairs के टॉपिक में देखेंगे कि गांधी- किंग स्कॉलरली एक्सचेंज इनीशिएटिव एक्ट हाल ही में किस देश में लाया गया, भगवान शिव की चोरी हुई मूर्ति और उसका ब्रिटेन के साथ क्या संबंध है और भारत के किस मंदिर से चोरी हुई थी, ये आपको आज की वीडियो में बताया जाएगा। साथ ही हम बेसिक सब्जेक्ट के टॉपिक के हिसाब से प्रतिहार वंश को जानेंगे और INDIAPRIDEPROJECT का संबंध इस मूर्ति से कैसे है हम ये भी देखेंगे। हम ए आई एम यानी कि अटल इनोवेशन मिशन I C R E S T हाल ही में क्यों लॉन्च किया गया इसे हम देखेंगे। Aerial Seeding क्या होती है इसे देखेंगे। अमोनिया का दिल्ली में यमुना नदी में किस प्रकार का प्रभाव देखने को मिलता है और उससे कैसे जल प्रदूषण होता है हम ये डिस्कस करेंगे। साथ ही हम इनर लाइन परमिट के बारे में डिस्कस करेंगे, इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को जानेंगे और इनमें क्या-क्या अधिकार आदिवासियों को दिए जाते हैं हम ये जानेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण न्यूज़ आज की यह भी है कि PERSEVERANCE नासा का जो मंगल का मिशन है हम यह जानेंगे और साथ ही जानेंगे और कौन-कौन से देशों ने मंगल के लिए मिशन लॉन्च किए हैं। संविधान का अनुच्छेद 239 ए का क्लॉज 4 हाल ही में न्यूज़ में रहा, जो कि दिल्ली दंगों से संबंधित है। हम यह जानेंगे कि यह क्यों न्यूज़ में रहा। और यह पूरा वीडियो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पूरा वीडियो हिंदी में होगा, तो आप इसको एक बार पूरा वीडियो देखिए, फिर चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। <clears throat> पहली न्यूज़ संबंधित है ब्रिटेन और शिव भगवान की मूर्ति से। यह खबरों में क्यों रहा, तो हम देखते हैं कि हाल ही में इसके खबरों में रहने का कारण यह है कि हाल ही में ब्रिटेन सरकार के द्वारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को भगवान शिव की मूर्ति, जिसको हम नेत्सा के नाम से जानते हैं, को सौंप दी गई। मतलब ब्रिटेन सरकार ने भारत सरकार को यह मूर्ति सौंपी। अब यह मूर्ति किस वंश से संबंधित है? यह गुर्जर प्रतिहार वंश से संबंधित है। तो आइए इसके कुछ प्रमुख बिंदुओं को देख लेते हैं। राजस्थान के घटेश्वरा मंदिर बरौली से ये, ये मूर्ति चोरी हो गई थी। उन्नीसवीं सदी में निर्मित शिव जी की ये मूर्ति थी। और कैसे बनी थी? ये सैंडस्टोन से बनी हुई थी। यह शिव की नटराज की मूर्ति थी जो चातुर्य पोज में जटा मुकुट और त्रिनेत्र के हिसाब से बनी हुई थी। ये आप यहाँ पर देख सकते हो इस फोटो में, ये त्रिनेत्र शिव जी के दिखाई दे रहे हैं। इसमें नंदी को सीधे पैर के पीछे दिखाया गया है जो प्रतिहार शैली में बनी हुई है। ठीक है, तो आप ये देख सकते हो, ये नंदी को शिव जी के पैर के पीछे दिखाया गया है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है ऐसे क्वेश्चन, जैसे कि अजंता से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था कि बोधिसत्व की मूर्ति हमें कहाँ देखने को मिलती है, तो ऐसा इसको भी पूछा जा सकता है यूपीएससी आईएएस के एग्ज़ाम में। तो आइए इसके संबंध में कुछ और जानकारी हम जान लेते हैं। अब चूँकि गुर्जर प्रतिहार वंश से इस मूर्ति का संबंध था, तो हमें ये पता होना चाहिए कि गुर्जर प्रतिहार कौन थे, क्योंकि अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन बना तो एक ऑप्शन बेसिक का बना के दे देंगे और एक ऑप्शन करंट का। अगर बेसिक नहीं पता होगा तो आपके गलत होने की संभावना बढ़ जाएगी। तो आइए बेसिक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम गुर्जर प्रतिहार वंश की लोकेशन को देख लेते हैं। ये जैसे कि आपको पता है ये इंडिया का मैप है और ये है गुर्जर प्रतिहार का एरिया। और साथ ही साथ हम थोड़ा सा लोकेशन और देख लेते हैं। ये राष्ट्रकूट यहाँ पर रहते थे और पाल वंश यहाँ पर निवास करता था। ठीक है, ये चेर, पांड्य, चोल, गंग, पल्लवास, चालुक्य, आप ये लोकेशन भी थोड़ा-थोड़ा याद रख सकते हैं, क्योंकि अगर पूछ लिया जाए तो आपका कहीं गलत ना हो कि ये साउथ में थे या नॉर्थ में थे। ये आप देख लीजिए सिंध की लोकेशन है जो अभी हम डिस्कस करेंगे। तो आइए अपनी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं वापस। यह पूर्व मध्यकाल के दौरान मध्य उत्तर भारत के एक बड़े हिस्से में राज करने वाला राजकीय भारतीय वंश था। तो आप ये देखोगे पूर्व मध्यकाल मैंने इसलिए यूज किया क्योंकि मध्यकाल को दो भागों में बांटा जाता है। जब सल्तनत काल 1206 से स्टार्ट होती है, उससे पहले के काल को हम पूर्व मध्यकाल कहते थे, कह देते हैं और उसके बाद के काल को उत्तर मध्यकाल के नाम से जाना जाता है। तो प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की थी? नागभट्ट ने की थी। और कब की थी? 725 ईस्वी में की थी। यह वंश लगभग 11वीं सदी तक चला। ठीक है, और इसका अंतिम शासक कौन था? यशपाल था। तो आप ये याद रखिएगा। गुर्जर प्रतिहारों का साम्राज्य विस्तार में बड़ा और अधिक संगठित था। गुर्जर प्रतिहार कालीन मंदिरों की विशेषता और मूर्तियों की कारीगरी से उस समय की गुर्जर प्रतिहार शैली की संपन्नता का बोध मिलता है। और ये गुर्जर प्रतिहार शैली जो थी वो उत्तर भारत में जो नागर शैली आप देखेंगे उससे काफ़ी ज़्यादा समानता रखती है। अभी हम इसको डिस्कस करेंगे। अब इनके शासनकाल में एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना घटी जिसको हम त्रिकोणीय संघर्ष कहते हैं और कई बार इसको शतवर्षीय युद्ध भी बोल देते हैं। और यह युद्ध किस लिए हुआ था? यह युद्ध कन्नौज को प्राप्त करने के लिए हुआ था, जो कि हर्षवर्धन के द्वारा खाली छोड़ दिया गया था। ये आप कन्नौज की लोकेशन मैप में भी देख सकते हो। ये लोकेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, इसलिए ये तीनों लड़ रहे थे इसके लिए, इसलिए इसको त्रिकोणीय संघर्ष बोला गया, जिसमें पश्चिम और उत्तर क्षेत्र के गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य और पूर्व से बंगाल के पाल, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, और दक्षिण में दक्कन से आधारभूत राष्ट्रकूट साम्राज्य था। अब राष्ट्रकूट की आप मुझे राजधानी और पल्लवास की राजधानी और पाल और गुर्जर प्रतिहार की राजधानी आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। अब यहाँ कई महान साहित्यकार भी हुए। इनमें शिशुपाल वध के रचयिता माघ का नाम सर्वप्रथम आता है। अब ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में सेपरेटली कि माघ किसके राजवंश में थे, तो आप बता सकते हो गुर्जर प्रतिहार में थे। और महेंद्र पाल ने राजशेखर को अपना राजकवि नियुक्त किया है। इसी दौरान उन्होंने कर्पूर मंजरी तथा एक संस्कृत नाटक जिसको बाल रामायण कहा जाता है का रच की रच की रचना की। तो आप यहाँ पे खुद से देख सकते हो कि कैसे क्वेश्चन हमने इसमें ऐड किए हुए हैं ताकि आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हों। और ये आप खुद एनालिसिस करोगे कि इसमें ये क्वेश्चन बार-बार पूछा गया है, कर्पूर मंजरी और शिशुपाल वध किन की रचनाएं हैं। अब मिहिर भोज एक शक्तिशाली राजा थे इस वंश के, क्योंकि इस वंश का स्वर्ण युग इन्हीं के काल को कहा जाता है। तो आइए हम कुछ और जानकारी भी ले लेते हैं। सबसे पहले हम INDIAPRIDEPROJECT के बारे में जान लेते हैं। यह एक ग्रुप है जो आर्ट के चाहने वाले हैं, उनका एक ग्रुप है। ये क्या करता है कि सोशल मीडिया के माध्यम से चोरी किए गए धार्मिक और ऐतिहासिक वस्तुओं की पहचान करता है और उन्हें वापस लाने का प्रयास करता है। और इन्हीं के कारण अभी जो मूर्ति है उनका इसमें काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। आइए अब प्रतिहार शैली के बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सामान्यतः सैंडस्टोन रेड, जो कि रेड पत्थर होता है, उससे ये निर्मित होती थी, जिसमें आयरन ऑक्साइड का भी इस्तेमाल होता था। अभी आप कभी दिल्ली म्यूज़ियम की आर्ट गैलरी में जाओगे तो आपको वहाँ पे ये मूर्तियाँ देखने को मिलेंगी। तब आप उसमें एनालिसिस करना कि वो रेड कलर के पत्थर से बनी होंगी और उसके बाद उसमें आयरन की कुछ कोटिंग होगी ताकि वो मजबूती उसमें दे दी जाती है। आप खुद इसको एनालिसिस करना। इस वंश की जो मूर्तियाँ होती थी और जो मंदिर बनाए जाते थे वो एक आधार में बनाए जाते थे कि जैसे ये, ये आधार हो गया, इसके ऊपर ये यहाँ पे सपोज करो ये सीढ़ियाँ हो गई और यहाँ पे मंदिर बना दिया। कई बार तो पंचतायन शैली में भी मंदिर बनाए जाते थे। अगर आप पंचतायन शैली के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप इसके प्रीवियस करंट वो current affairs के स्पेशली वीडियो नहीं है, उसमें हमने बहुत ही महत्व-, महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस करवाए हुए हैं।
देख सकते हैं।
ठीक है, और ये उत्तर भारत की नागर शैली के साथ काफ़ी ज़्यादा समानता रखती है। कुछ महत्वपूर्ण मंदिर जिसमें खजुराहो और महोबा दोनों चंदेल वंश से संबंधित नगर थे, ठीक है, इनके स्थापत्य इस शैली से मिलते जुलते हैं, तो आप ये याद रखिएगा। और ये आप इनके कुछ रूइंस को देख सकते हैं, ये मंदिर के कुछ भवन अभी बचे हुए हैं, तो आप इनको ये देख सकते हो। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ यूएसए से संबंधित है। हाल ही में अमेरिकी सदन के एक पैनल के द्वारा महात्मा गांधी और मार्टिन लूथर किंग जूनियर की विरासत को बढ़ावा देने के लिए एक विधेयक पारित किया गया और उस विधेयक को नाम दिया गया गांधी किंग स्कॉलरली एक्सचेंज इनीशिएटिव एक्ट। अब चूंकि गांधी जी के बारे में तो आप काफ़ी कुछ जानते होंगे, इन, इनके बारे में मैं शॉर्ट में ही बता देता हूँ कि इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को एक नेतृत्व प्रदान किया। और अगर इनके आंदोलनों का क्रम कई बार पूछ लिया जाता है तो आप ये याद रखिएगा कि सबसे पहले इन्होंने असहयोग आंदोलन चलाया, इसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन इन्होंने चलाया। तो इनके ये तीन काफ़ी महत्वपूर्ण और बड़े आंदोलन रहे और इसके साथ साथ इन्होंने छोटे-छोटे आंदोलन भी चलाए, जैसे चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा। आप इन तीनों की क्रोनोलॉजी भी याद रख सकते हैं क्योंकि ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, अब अपन इस बिल की तरफ आते हैं कि आखिर इस बिल में है क्या। इसमें भारतीयों और अमेरिकियों के लिए वार्षिक रूप से स्कॉलरशिप और छात्र विनिमय कार्यक्रम लागू किया जाएगा, जो दोनों नेताओं की विरासत का अध्ययन करेगा। इस विधेयक में गांधी किंग ग्लोबल एकेडमी अहिंसा के सिद्धांतों पर आधारित एक संघर्ष समापन समाधान पहल की स्थापना की जाएगी। मतलब अहिंसा के सिद्धांतों को कैसे बढ़ावा देना है, इसमें ये छात्रों को बताया जाएगा। इस विधेयक में भारतीय कानूनों के तहत और यूएस एड और भारत सरकार के द्वारा संयुक्त राज्य भारत गांधी किंग डेवलपमेंट फाउंडेशन की स्थापना भी की जाएगी। तो इसमें दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गए, एक फाउंडेशन की स्थापना और सेकंड छात्र विनिमय कार्यक्रम। ठीक है, आपके याद रखिएगा। आइए अब मार्टिन लूथर किंग के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी हम ले लेते हैं। चूँकि हमें इंडिया के एग्ज़ाम देने हैं तो इनका जीवन परिचय जानना हमें इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता, लेकिन फिर भी थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए एज अ अवेयरनेस। इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ और ये उन्नीस सौ अड़सठ में इनकी मृत्यु हो जाती है। ये एक अफ्रीकी अमेरिकी मिनिस्टर थे, ये एक वक्ता भी थे और एक नेता भी थे सिविल राइट मूवमेंट के, जो यूएसए में चलाए गए थे। इनके इनके जीवन का संघर्ष 1955 से लेकर उन्नीस सौ अड़सठ।
में अपने चरम पर था। इन्होंने गांधी जी की तरह अहिंसा और सिविल डिसोबीडिएंट के आंदोलनों को चलाया। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ भी यूएसए से ही संबंधित है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये खबरों में इसलिए रहा क्योंकि नासा द्वारा यूनाइटेड लॉन्च अलायंस के शक्तिशाली रॉकेट एटलस फाइव से फ्लोरिडा के Cape Canaveral air force station से मंगल ग्रह पर 2020 PERSEVERANCE रोवर को प्रक्षेपित किया गया। अब इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह है कि यह ग्रह में जैव उपस्थिति की खोज करेगा। साथ ही साथ इसमें एक रोवर भी होगा जिसको हम मोक्सी अथवा Mars oxygen E I S R U experiment नामक एक उपकरण भी होगा जो मंगल ग्रह पर पहली बार, आप ये याद रखना कि पहली बार कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध वातावरण का उपयोग आणविक ऑक्सीजन के निर्माण करने के लिए करेगा। आप ये यहाँ पे देख सकते हो, ये M O X I E, ठीक है, ये ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेगा किससे? सी ओ टू से, ठीक है। और ये इसमें काफ़ी सारे और भी P I X L, SHERLOC, SuperCam, Mastcam Z और रिमफैक्स और मेडा, ये वेदर को देखेगा। बाकी आप इसको एक बार पढ़ लेना पॉज करके, तो ज़्यादा सही रहेगा। इसमें सात उपकरण लगे हुए हैं, ये आपको सातों मैंने बता दिए, ठीक है। और अब एक इम्पॉर्टेंट और बात देख लें कि PERSEVERANCE मिशन इस माह का थर्ड मिशन है। अभी आपने पिछले current affairs में जैसा मैंने कवर करवाया भी है, तो यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात ने अपने पहले मंगल मिशन यानी कि होप मिशन को लॉन्च किया था और इसके बाद अभी चीन ने हाल ही में तियानवेन फर्स्ट को लॉन्च किया, तो ये थर्ड है, आप याद रखिएगा। उपयोगी तथ्य और जान लेते हैं हम। एक मंगल वर्ष तक जारी रखने की इसको योजना है और पृथ्वी पर लगभग छः सौ सड़सठ दिनों की अवधि के बराबर होता है मंगल ग्रह में, ठीक है, साल। मंगल को सूर्य की परिक्रमा करने में अधिक समय लगता है पृथ्वी से। आइए नासा का मंगल के लिए एक सफ़र देख लेते हैं कि इन्होंने सबसे पहले उन्नीस सौ संतानवे में मार्स पाथ फाइंडर मिशन को शुरुआत किया। दूसरी बार नासा ने वर्ष 2003 में मंगल पर जुड़वा रोवर्स भेजे, जिसका नाम स्पिरिट था और क्या था, अपॉर्चुनिटी था, ठीक है, आप इसको याद रखिएगा। नासा ने तीसरी बार 2012 में क्यूरियोसिटी रोवर को भेजा था और अब PERSEVERANCE को। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए क्लॉज फोर के तहत। यह खबरों में क्यों रहा? इसके खबरों में रहने का कारण यह था कि जो, जो दिल्ली में दंगे हुए थे उसके संबंध में दिल्ली पुलिस ने इस मामलों की सुनवाई करने के लिए एक पैनल नियुक्त कर दिया, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में इसकी अर्जी दायर कर दी, ठीक है, जिसे दिल्ली सरकार ने क्या कर दिया, खारिज कर दिया। अब दिल्ली सरकार की कैबिनेट के निर्णय को पलटने के लिए जो उपराज्यपाल हैं दिल्ली के अनिल बैजल, उनके द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए फोर के तहत अपनी विशेष शक्तियों का उपयोग किया गया है। इस अनुच्छेद के तहत दिल्ली सरकार उपराज्यपाल के आदेशों का पालन करने के लिए क्या है, बाध्य है। तो आप ये आर्टिकल याद रखिएगा, क्योंकि अगर उपराज्यपाल दिल्ली सरकार को कोई आदेश देता है तो दिल्ली सरकार को ये मानना ही पड़ेगा, ठीक है। आप ये दिल्ली की लोकेशन भी देख सकते हो। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है A I M I C R E S T कार्यक्रम से। यह खबरों में क्यों रहा? तो सबसे पहले तो ये याद रखना कि जो अटल इनोवेशन मिशन है वो नीति आयोग का है, और जैसे कि इस बार यू दो हज़ार उन्नीस आई एस के प्रीलिम्स में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप जाके चेक कर सकते हो। नीति आयोग के अटल नवाचार मिशन ने एक मजबूत पारिस्थितिकी तंत्र हेतु A I M I C R E S T कार्यक्रम की शुरुआत की, ताकि अब ये शुरुआत क्यों की, ताकि देश में इनक्यूबेटर पारिस्थितिकी तंत्र में विकास किया जा सके और अटल इनोवेशन मिशन और अटल इनोवेशन सेंटर्स को सपोर्ट दिया जा सके और उन्हें प्रमोट किया जा सके ताकि वो अच्छा प्रदर्शन कर सकें, ठीक है। अब कुछ अन्य परीक्षा उपयोगी तथ्यों को जानने से पहले अपन एक बार इंक्यूबेटर क्या होते हैं उनको जान लेते हैं। सामान्यतः इंक्यूबेटर केंद्रों का अभिप्राय उन संस्थानों से होता है जो किसी विशिष्ट व्यवसाय को विकसित करने में उद्यमियों की मदद करते हैं। इन शॉर्ट अगर अपन समझें कि जो स्टार्टअप करना चाहते हैं और विशिष्ट व्यवसाय हैं तो उनको इसके तहत मदद दी जाएगी, ठीक है। ख़ासतौर पर व्यवसाय शुरू के आरंभिक चरणों में ही इनकी, इनको मदद की जाती है, उनको लगभग और हर प्रकार की मदद दी जाती है। आइए अब अपन अपनी न्यूज़ की तरफ चलते हैं। देश में नवाचार को बढ़ाने, उच्च क्षमता वाले स्टार्टअप को बढ़ावा देने देने के लिए ताकि विश्व स्तर की उद्यमिता और नवाचार में सहयोग मिल सके। इस कार्यक्रम के लिए बिल एवं मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और वाधवानी फाउंडेशन के साथ साझेदारी की गई है। तो ये जो प्रोग्राम है तो ये किसके द्वारा चलाया गया है, इनकी साझेदारी इसमें है, तो आप इसको एक बार याद रखिएगा, ठीक है। आप इसका ये लोगो भी देख सकते हो, ये मैंने वेबसाइट से लिया था नीति आयोग की, Atal innovation mission, Bill and Melinda Gates plus Wadhwani group. तो आप पिक्चर से भी ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हो क्योंकि पिक्चर में ना एक क्लैरिटी बन जाती है।
देख लिया, आंखों से भी रिवीजन हो गया, प्लस कानों से सुन भी लिया तो उससे भी डबल रिवीजन हो गया। ठीक है, आइए अब अपन अटल इनोवेशन मिशन को देख लेते हैं। ये अटल इनोवेशन मिशन किस लिए था? स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, अब अटल इनोवेशन मिशन का उद्देश्य जो था वो अटल इनोवेशन केंद्रों की स्थापना करना था। मतलब इस मिशन के तहत कुछ इंक्यूबेशन केंद्रों को बनाया जाएगा जो कि सतत व्यवसायी उद्यमियों के निर्माण के लिए नवीन स्टार्टअप को पोषण कर सकें। ठीक है, एक चीज़ और, अगर आप इसको आ, मतलब कि देखना चाहते हो या कुछ सीखना चाहते हो तो आप इस वेबसाइट में जाकर इसको चेक कर सकते हो और कुछ और जानकारियाँ भी ले सकते हो। जैसे कि एक कोट लिखा हुआ है, are you a school that foster creativity and imagination in young mind. मतलब हमें क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन पैदा करनी है यंग माइंड्स में। ठीक है, आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है एरियल सीडिंग से। यह खबरों में क्यों रहा? हाल ही में हरियाणा सरकार ने राज्य की अरावली क्षेत्र जो कि बंजर पड़ा हुआ है वहाँ पर ड्रोनों को तैनात किया ताकि जो अरावली और शिवालिक पहाड़ियों के दुर्गम और कठिन स्थल हैं जहाँ कोई नहीं जाता, ठीक है, वहाँ पर पेड़ों को लगाया जा सके। ठीक है, और यह परियोजना पायलट आधार पर संचालित की जा रही है। अगर ये सफल होती है तो देश के बाकी हिस्सों में भी हम इसको लॉन्च कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपसे को किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जाए कि एरियल सीडिंग की हाल ही में खबरों में था तो ये किस राज्य के द्वारा चलाया गया, तो आप याद रखना हरियाणा सरकार के द्वारा इसको चलाया गया था। अब एरियल सीडिंग होती क्या है आप इसको देख लो। यह एक रोपण की तकनीक है। जैसे कि अपन खेती में नहीं रोपिंग करते हैं किसी भी प्रकार का, जैसे कि बीज को लगाना, ठीक है, वहाँ पे हम मैनुअली करते हैं, लेकिन यहाँ पर टेक्नोलॉजी की मदद ली जाएगी। तो ये रोपण की एक तकनीक है जिसमें बीजों को मिट्टी, खाद, चारकोल या अन्य घटकों में मिश्रित करके एक टैबलेट या कैप्सूल जैसा बनाकर एक गेंद का आकार इसको दे दिया जाता है। इसके बाद हवाई जहाज जैसे उपकरणों से, चाहे वो विमान भी हो सकते हैं, हेलीकॉप्टर भी हो सकते हैं और ड्रोन भी हो सकते हैं, इनका उपयोग करके गेंदों को लक्षित क्षेत्रों में फेंका जाता है या उनका छिड़काव किया जाता है। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर ना ये देख सकते हो, वैसे तो अपन मैनुअली करते हैं, ठीक है, आप सबने ही पेड़ लगाए होंगे तो आपने आप उसको जानते होंगे। अब यहाँ पे देखो ये कोटिंग कर दी गई, यहाँ पे बीज रख दिया गया और इसके बाद इसके चारों तरफ कुछ ना कुछ चीज़ें भर दी गई, जैसे अपन ने यहाँ पे पढ़ा, ठीक है, खाद भी हो सकती है, गोबर की खाद, चारकोल, तमाम प्रकार की चीज़ें होती हैं। तो अब ये नीचे गिरेगा ना तो ये इसकी ये जो कोटिंग है वो जो गेंद का आकार दिया गया है वो फट जाएगा और मिट्टी के साथ बीज नीचे पहुँच जाएगा। फिर धीरे धीरे वो सॉइल में फीड जो उसका सीड है वो फर्टिलाइ फर्टाइल होने लग जाएगा। ठीक है, और ये आप इसकी तस्वीर को देख सकते हो, आप पॉज करके देख लो, ज़्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा। ये देखो एरियल सीडिंग ऐसे करवाई जाती है, यहाँ से बीज डायरेक्ट डाले जाते हैं। ठीक है, आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ दिल्ली से संबंधित है। यह खबरों में इसलिए है क्योंकि दिल्ली में जो यमुना नदी बहती है उसके पानी में अमोनिया का उच्च स्तर हो गया, लगभग थ्री पार्ट पर मिलियन का भी हाल ही में पता चला, जिसके कारण दिल्ली में पानी की आपूर्ति बाधित हुई है, क्योंकि अब अमोनिया युक्त पानी तो भेजा नहीं जाएगा लोगों के पास, नहीं तो नुकसान हो सकते हैं। ठीक है, अब जो हमारा बी आई एस यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है, उसके अनुसार अगर आप बी आई एस के बारे में डिटेल से जानकारी जानना चाहते हैं तो आप इसका प्रीवियस लेक्चर अटेंड कर सकते हैं, उसमें मैंने काफ़ी अच्छे से इसको समझाया गया है। मैं आपको इसकी लिंक ऊपर दे दूंगा आई बटन में, तो आप उसको चेक कर लीजिएगा। पीने के पानी में अमोनिया की स्वीकार्य अधिकतम ज़ीरो पॉइंट कितनी है, फाइव पार्ट पर मिलियन। अब आप सोचो ज़ीरो पॉइंट फाइव पार्ट मिलियन है और कितना हो गया, थ्री हो गया, तो ये नुकसानदायक हो गया। आइए अमोनिया के बारे में भी अपन थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। अमोनिया का रासायनिक सूत्र जैसे आपने सबने ही पढ़ा होगा, एन एच थ्री होता है और यह एक रंगहीन होती है और जैविक पदार्थों के टूटन से बनने वाली एक स्वाभाविक गैस है। इसके उपयोग क्या हैं? उर्वरक, प्लास्टिक, सिंथेटिक फाइबर, रंजक या अन्य उत्पादों के उत्पादन में एक औद्योगिक रसायन के रूप में इसका यूज किया जाता है तथा ज़मीन और सतह के जल स्रोतों से यह औद्योगिक अपशिष्टों, सीवेज द्वारा संदूषण और कृषि अपवाह के माध्यम से रिसकर अपना मार्ग स्वयं बना लेती है। ठीक है, जो अमोनिया होती है जिनका इन चीज़ों में यूज होता है, जैसा कि मैंने जो पढ़ा अभी, इनमें यूज हुआ और फिर हमने जब इसको फेंक दिया तो ये जल स्रोतों में चला गया। उसके बाद क्या हुआ, उसने नदी के पानी को दूषित कर दिया और उसी के कारण आज क्या हमें समस्या देखने को मिली है कि इसका स्तर है वो थ्री पहुंच गया और जबकि होना कितना चाहिए जीरो पॉइंट फाइव। तो आप यहाँ से ये दोनों, ये दोनों चीज़ आप याद रखना, क्योंकि यहाँ से कोई ऑप्शन बन जाएगा कि कितनी मान्यता बी एस आई ने जारी की है। आइए इससे संबंधित कुछ और न्यूज अपन देख लेते हैं। अमोनिया पानी में ऑक्सीजन की मात्रा को कम कर देती है। ठीक है, अब ऑक्सीजन की अगर मात्रा कम होती है तो उसके कई परिणाम निकलते हैं। पहली बात तो पानी दूषित हो जाएगा, ठीक है, और दूसरी चीज़ जो उधर की बायोडाइवर्सिटी होगी उसको भी प्रभाव पड़ेगा। तो ओवरऑल ये ह्यूमंस के लिए भी नुकसानदायक है प्लस एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है, दोनों के लिए ये खतरे से खाली नहीं है। यह नाइट्रोजन के ऑक्सीकरण रूप को परिवर्तित कर देता है, जिससे कि जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग यानी कि बी ओ डी इसका बढ़ जाता है। ठीक है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है, अगर हम इसको एक लाइन में समझें तो मतलब कि किसी भी वाटर बॉडीज़ में जितनी बायो जितनी ऑक्सीजन की मांग होती है तो उसको ही हम बी ओ डी कहते हैं। अगर आप इसको ना एक बार देखिएगा, ये आई ए एस के एग्ज़ाम में भी इसका क्वेश्चन पूछा गया है शायद दो हज़ार सोलह या दो हज़ार सत्रह में, आप इसको एक बार चेक कर लेना।
अगर जल में अमोनिया की मात्रा वन पीपीएम से अधिक है तो यह जल मछलियों के लिए विषाक्त हो जाता है और मनुष्यों द्वारा वन पीपीएम या उससे अधिक अमोनिया का स्तर करने पर आंतरिक अंगों को नुकसान हो जा, होने लगता है। तो अपन ने नुकसान भी देख लिए। अब इसको शुद्धिकरण, अब अपन सॉल्यूशन की तरफ भी बढ़ते हैं। इसको शुद्धिकरण के कैसे कर सकते हैं? क्लोरीकरण से शुद्ध जल मिलाकर या तो फिर नियंत्रण संबंधी गतिविधियों को अपनाया जाए, जैसे कि फैक्ट्रीज को कंट्रोल किया जाए, कचरे का प्रॉपर व्यवस्था की जाए, ठीक है, जिससे पानी में अमोनिया के मिलने से रोका जा सके। ठीक है, आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। अब चूंकि अपन ने करंट की डिस्कस कर ली, अब किसी भी एग्जाम में इंपॉर्टेंट ये हो सकता है कि यमुना नदी के बारे में आप डिस्कस कर लो। तो इसकी ज़्यादातर नॉर्मली क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि इसकी सहायक नदियाँ कौन सी हैं। तो सबसे पहले तो यह गंगा नदी की एक सहायक नदी है, ठीक है, और ये कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड के उत्तरकाशी ज़िले में निम्न हिमालय के मसूरी रेंज में बंदरपुच्छ चोटियों के पास यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। और अंत में ये कहाँ जाकर मिल जाती है? प्रयागराज में गंगा से मिल जाती है, जिसको हम संगम बोलते हैं। यह उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में बहती हुई गंगा में मिलती है। और इसके किनारे पर अनेक महत्वपूर्ण शहर स्थित हैं, जैसे कि सबसे बड़ा तो आप दिल्ली को ही देख सकते हो, आगरा इसके किनारे, दिल्ली, पानीपत, आगरा, ठीक है, इन महत्वपूर्ण नगरों को आप देख सकते हो। और इसकी सहायक नदी आप चंबल काफ़ी महत्वपूर्ण है, सिंध नदी, ठीक है, एंड बेतवा नदी, ये इसकी सहायक नदियाँ हो गई। आप ये याद रखना है। इसकी लंबाई कितनी है? तेरह सौ छिहत्तर है। और अगर गंगा की लंबाई को आप देखेंगे तो पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर के आसपास है, ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। इस पर महत्वपूर्ण बांध हाल ही में काफ़ी न्यूज़ में रहा, ये क्वेश्चन बन सकता है कि लखवार ब्यासी डैम उत्तराखंड में बनाया जा रहा है इस नदी पे, ठीक है, और ताज़ेवाला बैराज बांध हरियाणा में। और इसकी सहायक नदी जैसे अपन ने डिस्कस कर ली, चंबल, सिंध, बेतवा और केन है। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है इनर लाइन परमिट से। इनर लाइन परमिट क्या है? यह एक ऐसा दस्तावेज है जो भारतीय नागरिकों को ILP प्रणाली के तहत जो संरक्षित राज्य हैं वहां आने और जाने की अनुमति देते हैं, ठीक है। इनर लाइन परमिट उन सभी के लिए अनिवार्य है जो संरक्षित राज्यों से बाहर रहते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट हो गया। यह सिर्फ यात्रा के प्रयोजन के लिए संबंधित राज्य द्वारा ही जारी किया जा सकता है, ठीक है।
इन शॉर्ट यह निकल के सामने आया कि अगर आपको संरक्षित राज्यों में जाना है तो आपको राज्य सरकार के द्वारा क्या लेना पड़ेगा, परमिट लेना पड़ेगा, तभी आप वहाँ पर पर्यटन या किसी और उद्देश्य से जा सकते हो। ठीक है, अब अपन ने जब करंट की बात कर ली तो अपन बेसिक भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि बिना बेसिक के तो समझ कैसे बनेगी। इनर लाइन परमिट की स्थापना ब्रिटिश सरकार ने बंगाल ईस्टर्न फ्रंटियर रेगुलेशन 1873 के तहत, ठीक है, तो आप ये डेट याद रखना, के तहत बंगाल के पूर्वी हिस्सों की जनजातियों से सुरक्षा के लिए की थी, क्योंकि वो अक्सर आ जाते थे और यहाँ पर लूटपाट करते जाए करते थे, तो फिर इन दोनों के बीच में एक समझौता कर लिया गया। अधिनियम पूर्वोत्तर के पहाड़ी आदिवासियों से ब्रिटिश हितों की रक्षा करने के लिए बनाया गया था। आइए अब इससे संबंधित कुछ हालिया न्यूज़ भी डिस्कस कर लेते हैं कि जो नागरिकता संशोधन अधिनियम आया था अभी 2019 में, और उसमें पूर्वोत्तर भारत के से क्या संबंध था। जो आईपीएल व्यवस्था, सॉरी ILP व्यवस्था के तहत संरक्षित राज्य थे जो, जैसे कि नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और मिजोरम को सीएबी के प्रावधान से बाहर रख दिया गया था। सीएबी सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जो था उससे बाहर रखा गया था इसको। अब ऐसा क्यों किया गया था? क्योंकि जो संविधान है हमारा वो छठी अनुसूची में उल्लिखित राज्य जैसे कि संपूर्ण मेघालय, केवल शिलांग को छोड़ दिया जाए, Shillong is the capital of Meghalaya, Mizoram, Assam and Tripura आदिवासी क्षेत्रों को छोड़कर कैब से बाहर इसको रखा गया था। ठीक है, आप ये मैप को देख सकते हो, आप इसकी लोकेशन याद रखना, क्योंकि कई बार ना वन लाइनर जो एग्ज़ाम होते हैं, वन डे एग्ज़ाम जिनको हम कहते हैं, उनमें लोकेशन लगाने के लिए दे दी जाती है कि जैसे नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम को नॉर्थ टू साउथ लगाइए, यहाँ की नदियों को नॉर्थ टू साउथ लगाइए। ठीक है, तो आप इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस करते रहिएगा। Arunachal Pradesh entire state under ILP regime, Nagaland entire state I P ILP regime, Tripura six schedule covered seventy percent of geographical area. ठीक है, जो सिक्स शेड्यूल है जैसे अपन ने डिस्कस किया यहाँ पे, आसाम में, मेघालय एंड मणिपुर को भी आप ऐसे ही देख सकते हो। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन, और जैसा कि मैंने कहा कि आप एक बार वीडियो को पूरा देखा करिए, क्योंकि अगर वीडियो को आप पूरा नहीं देखोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आखिर हिंदी मीडियम के लिए इतनी मेहनत की जा रही है। क्योंकि आप खुद गैस करिए ना यार कि आपको ना इंग्लिश में पीपीटी दे दी जाती है, ठीक है, और वो हिंदी में बोलते रहते हैं, तो ये तो उनका ही फ़ायदा हुआ ना। आप एक बार सपोर्ट तो करिए चैनल को, अगर आप सपोर्ट करेंगे तो हम इसमें और नए-नए प्रयास करेंगे, साथ ही साथ कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों को भी डिस्कस करेंगे और हिस्ट्री, पॉलिटी एंड ज्योग्राफी के कोर्सेज भी हम चालू करेंगे। और आपको ये वीडियो कैसा लगता है, आप अगर आपको पसंद आता है तो आप कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आगे काम करने के लिए।